तो दोस्तों वेल्कम बैक टू जिंदर महल के माइक करियर मोड में जैसे कि आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा कि हम लोगों ने लास्ट मैच खिला था हेल इन असल टॉर्नेडो टैग माय जहां पे हमने अपना टैग टीम टाइटल डिफिंट किया हम लोग जीते धमाकेदार डूओ ऑनर रोल वही से आगे बढ़ेंगे थैंक यू सो मच फर आल दे सपोर्ट प्लीज दोस्तों लाइक करना ना भूलिये फटाफट सब्सक्राइब शेर लेट्स को तो हम सीधा नेक्स पेपर व्यू के तरफ जा रहे है सब वाइवर सीवीज यहां पे हमा सब्सक्राइब बारा एलिमिनेशन टाइग मैच है अगेंस बिगई एंड डिल अम्रोज धमाकेदार डूओ को फिर दुबारा अपना टैग्टीम टाइटल डिफेंड करना पड़ेगा आज लेकिन एक और मैच है इसमें फॉर दी यूस चैंपिंशिप फिन बैलर वससे ज चेंज ना हो जाए फिन वैलर चैंपियन ना बन जाए क्योंकि सिजारो आम कामिंग फॉयो तो वेल्कम टू सब्वाइवर सिरीज एलिमिनेशन टैग मैच क्या बात है मतलब जो टीम लास्ट में खड़ी रहेगी वो जीतेगी जिसको पिन किया वो एलिमिनेट हो जाएगा तो हम चाहेंगे कि हमारे दोनों के दोनों बचे रहे इनका पहले एलिमिनेट हो कोई बंदा और पहले ही मारना स्टार्ट किया जिंदर ने यहाँ पे रिवरसल आया डीन आम्डोस की तरफ से और एक और रिवरसल हमारी तरफ से आज नहीं बेटे अब हमसे ये टैग टीम कोन नहीं चीं सकता हैल इनसेल में बहुत सही डिफेंट किया था हमने बड़े मुश्किल से डिफेंट किया था ये मैच तो कुछ भी नहीं बीन आम्डोस रोमन रेंज न्यू डे वाले सब हमारे टैग टीम टाइडल के पीछे बड़े में एक के करके आते जाते हैं आते ज साथ स्टार्ट किया उसने फीटना स्टार्ट करो इसको फटा फट दीन को सबसे बहले एलिमिनेट करो सबसे बड़ा खत्रा वो टैक टीम का ये बंदा है काफी जादा बड़ा रेसलर पूम रिवर्स किया इसने ब्रोडी को पंच मारा जिंदर ने ये वही ना बात घूसों के बीच में अटक चुका है डीन अम्रोज बहुत हालत कर दियो उसकी मार मार की शुरुआत में ये हुई ना बात पटाफट मार साले जो अरे ये किया डीन ने रिवर्सल जॉब रेकर के साथ भागते वे आया घूम के टीजीटी ब्रोडी टाइसन इन ट्रबल यह यहां पे डीन आम्रोज यहां से भागने की कोशिश कर रहा है येस उसने अपना पहला टैग दे दिया बिग इजब पावर हाउस इस इन मारा ब्रोडी ने एक पंच वहां से एक पंच ओहो वाट अट बिग प्लोज लाइन पंचेज एंड पंचेज एक्सचेंज और इधर से उधर बेगी ने वहाँ पे कंट्रोल ले लिया अपने साइड में ले गए वो लोग ब्रोडी के लिए खत्रे की घंटी यहां पे थपड़ पड़ा मूपे ये किया रिवर्सल डबल शॉट दीन आम्रोज बाहर बेगी ने फायदा उठाया लेकिन एक्स्प्लोडर सूप तगड़ा वाला भाई पिचका डाला ब्रोडी को वही कोने में पिचका डाला इन लोगों ने यहां पे टेंशन हो रही है थोड़ी जिंदर महल को क्या यह वो सर्भाइब कर पाएगा अके ले और ब्रोडी किसी तरह निकल के आया है येस उसने जिंदर महल को टैग दे दिया है यह वी ना बात उसने जाके पकड़ लिया यह वी डबल टी मूव लगा दिया हमने उठा लिया और पूम दोनों के नी पे इसका पेट पड़ा सबसे पहले अब डॉमिनल ने इसका क्रश क यह हमने आरिश वेप फ्रम जिंदर महल टोप के तरफ एक है एंड वाट बैली टू बैली भागते वे बिलकुल मोमेंटम के साथ सीधा टॉप प्रोप पे चड़ गया है एलबो ड्रॉप लेकिन मिस हुआ पूरा यहां पे बीगी से थोड़ा सा बच के रहो भाई उसके प लेकिन हमेरे पास बिलकुल भी वो नहीं बचा है रिवर्सल सही यार यह तो सूपलेक्स के सूपलेक्स दिये जा रहे हमें फटा फट भागा वो रिंग से दूसरी तरफ दीन अम्रोस को इसने टैक कर दिया है एंड वो काफी रिकवर हो चुका है भाई सारे अपने रिवर जिन दरने सही टाइमिंग यहाँ पर एंड थोड़ी सी मुसीवत दीन अम्रोस के उपड़ सिगनेचर मूव लगा दिया है कोने में फेक है इसको दीन अम्रोस के अपड़ डबल धमाका डबल नी धमाका दीन अम्रोस की वाट लग चुकी है अपने कोने में ले जाएंगे अरे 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 अपने कोने में ले जाना था एल्बो लगा इसके मूव पे कोई ना दुबारा ट्राइ करते हैं दीन की हालत काफी खराब हो चुकी है उसने रिवर्सल कर दिया है हमें कोने में पटक दिया है उसने कमबैक मूव लगा दिया है लेकिन किक पड़ा उसके है एंड येस हमने अपना टैग फिनिशर लगा दिया है यहाँ पर कम ओन टाइगर बॉम आरके ओ कॉम्बो पूम बहुत सही क्या सही मूथ था मैंने जाके बीगी को मारा यह ले टू ट्री एलिमिनेशन यहाँ पर डीन अम्रोस को हमने कर दिया इलिमिनेट वाट गूट टैक अठाके फेका बीगी को दूसरी तरफ यह हुई ना बात अब हमें कोई नहीं रोग सकता औरे भाइसा बीगी अभी भी फाइट करते हुए अकेला बजगे अपने टैग में थोड़ी सी प्रॉब्लम काफी प्रॉब्लम उसके लिए कह सकते हैं एंड रिवर्सल रुमा के प दो बेगी ये ले मुँप एक पंच वीगी घूम गया है तार अधियर दिखा दियो इसको दिन में एक और बंच ब्रोडी रिकावर नहीं गरबार है इतने देर में एक और पंच अन्ड ब्रोडी इतत्तक उठ गया अपने कोने में मतलाओ दूसरे अपोनेंट के कोने में मत के चाड़ तरफ गोइंग फॉर दो पिन ब्रोडी चाहता है एक एलिमिनेशन वान अराम से अभी तो बिगी के पास काफी हेल्थ है काफी फाइदा उठा सकता है वो यह किया उसने रिवर्सल ब्रोडी टैसन को नीचे गिराया एंड मुझ से दूर रहने की कोशिश कर रहा है वो बकड़ गसीत लिया फ्री रिंग में घसी लिया उसको सिगनेटर मुव है उसके पास मुपे नहीं मारा रहा है खुस्ते में आ गया सिगनेटर मूव लगा दिया उसने बिग स्प्लैश ओ पूम क्या तगड़ा मूव न हा भई है तो टू बचा लिया इंदर वहल में ब कि अबभी टीज नब रिबसें कर दिया सब कुछ यह ले मेरे बंदी ने यार रेफरी को मार दिये फाल तुम्हें क्या होगे हाँ सब फजगे को निन के अंदर स्कूप स्लाम ब्रोडियूट ब्रोडियूट तेरे पास सिगनेचर मूव है मेरे पास सिगनेचर मूव है कुछ करते कमाल आजा टैग दे मुझे टैग दे भाई को टैग दे जिंदर महल इंदर रिंग अब आजाओ भाई दे लाथ इसको देधनाधनलाथ कॉर्णर सिंगनेचर अरे यार उठ गया मेरे सामने उठेगा जिंदर महल के सामने उठेगा एक्स्प्लोडर सूप्लेक्स बूम दूसरी दरफ पठका है कॉर्णर सिंगनेचर के लिए रेडी हो चुके घंचक कर लाथ घुमा के देना है बिग बूट भूम खतम मैच भई खतम बिगी की फुल वाट लगाई है हमने फिर दुबारा बिगी को उठाएंगे फिनिशिंग मूव आ चुके हमरे पास एपिक फिनिश होना चाहिए विद एन ओम जी मॉमेंट लग गया भाई यूनिकॉन स्टामपीड धार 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 सही दोनों मिलके घूम घूम के लाथ पर लाथ बजाते जाओ बजाते जाओ ये हैंडिकाप मैच बन चुका है विगी हम दोनों के बीच पे पिटता जा रहा है पिटता जा रहा है अब उनके पास कोई अड्वांटेज नी रहा एंड ड्रॉपकेट इसके साथ इस मैच को खतम हो जाना चाहिए पिन के लिए जाना चाहिए इसको येस ही गोस पादे पिन जिंदर मेहल वान टू वाट भाइस साथ ये कैसे बज़ गया ये कैसे बज़ गया मैं कोने में खड़ा हो जाता हूँ सिगनेचर मूव है ब्रोडी के पास दे दिया उसने सिगनेचर मूव एलाबामा स्वैम फिनिश टिस फिनिश टिस पिन कर पिन कर अरे यार ये बंदा फिनिशर भी दे के छोड़े गा बिग एक के पास इंगेचर मूव आ चुका है उसने रिवर्सल कर दिया बहुत ही बड़ा बूम एक को और रिवर्सल दूसरी तरफ से और बूम रिवर्सल्स पर रिवर्सल्स ओहो ओहो पावर बॉम पावर बॉम बहुत ही तगड़ा वाला बहुत ही तगड़ा वाला एंड घसीत लिया है इसने ब्रोडी को घसीत लिया बीचरिंग में फिर दुबारा सिग्नेचर मूव के रिए जा रहा है पूद गया भाई ये तो बड़ा ज़ा स्प्लैश जिंदर महल सेवजेट बचाली भाई बचाली हमने थोड़ा सा माना पड़ेगा बिगी को हम एलिम लेक नहीं उने देंगे भाई धमाकेदार डूओ कभी दोखा नहीं देता है गुसरे को गेटिंग चार्जड अप फॉर दे चार्ज फिनिशर कम ओन ब्रोडी लगा दे अपना ब्रेन बस्टर कर दे इसका दिमाग खाली उठा भाई यह गसीटी रहा है यहां से महाँ तक इसको गसीट गसीट के हालत खराब गदी दूसरे चफ पठकेगा नाइस अब तो उठा ले लगा दिया उसने अपना चार्ज फिनिशर लगा दिया टाइम टू इंड दिस माच सब्वाइवर सिरीज में बहुती बड़ी वेन होगी हमार ले कम ओन बूम लग गया भाई लग गया और यह भी गो वान तू त्री और अब भी भी चैंपियंज हर एक चैलेंज को हमने सही से हराया टैग टीम टाइटल पे हमारा रेंज चलता जा रहा है चलता जा रहा है तो आफ्टर सवाइवर सिरीज सिजारो अभी भी युनाइट स्टेट्स चैंपियन हम लोग नमबर वण कंटेंडर बन चुके यस हमारी नजर बैट चुकी यस बेल्ट पे सिजारो हमारा टारगेट हम उसको कॉल आउट करेंगे आज तो टाइम आगया है कि हम सिजारो को चैलेंज करें यस हम उसके साथ राइवल्री उठाने वाले आज जिंदर महल रिंग के तरह बढ़ते हुए एक माइक्रोफोन के साथ आज और उसको कॉल आउट करना पड़ेगा अगर उसने मेरा चैलेंज नहीं उठाया फिर देखना इसस अ ग्रेट डेट गए इन डुल डुवई इम आम अमान ओफ अक्शन action से बोलता है सब कुछ जीत के दिखाऊंगा, champion बन के दिखाऊंगा so many superstars come out to this ring and say a bunch of words I don't like words, I don't like talking I like fighting face to the face yes right in their face आजा भाई my career trajectory is unparalleled, someday player could never beat me I can't coexist with him भाई आप जो मेरा career पगड़ रहे rail पगड़ रहे वो हम रुकने निदे सकते championship के बाद, championship US championship अभी हमारा main target let's go आजा भाई, time is a commodity to me, bring out your cleaning supplies, ready to explode I am ready to explode damn it, enough, enough shouting all of you just shut up stop it, Cesaro, get your sorry ass out here right now उससे पहले मैं अधर सब को सुना दू फटा फटा Cesaro ने हमारा challenge सुन लिया है Mike लेके वो खुद बहरा गया है अपने United States Champion Cesaro हाँ, जोश मही आते है हर बार आजा भाई, challenge आ रहा है, तुझे पता है next pay-per-view में champion कौन बनने वाला है Cesaro पॉंचु के रिग में अब fight start होगी silence, you people need to understand that there is a time and place to be rushes but this time, not that moment so I can give this man the verbal tongue lashing he deserves बोलतर है, बोलतर है, चल you're in the bear's den now I cleared this time with the authority we have been down this road before I must be अब तु भई गुफे में गुश चुका है तु ताइगर के गुफे में गुश चुका है समझा अब यहाँ आए तो पिट के ही जाएगा तु कोई तुझे भी रोख नहीं सकता कोई बचा नहीं सकता match तो हो के रहेगा you think this title is just another trophy to add to your collection it's a symbol not only that you are the man that represents this company but also all of the fans in this arena and around the world अरे देख लेंगे सब हमारे support में सब चाते यूस चांपियन बने जिंदर महल you can't beat me you all think I'm fall short are you trying to be a goof you can't beat me हर बार हराया तुझे वर अन बन मेंने कहीं बेभी फेटल फोर में हराया था कुछ दिन पहले you can't beat me सुन्रह Cezaro फोड़ी सी की सनग रही है no one here can take away your claim to be the number one contender you have earned that much thank you Cezaro तो अब मुझे मैच देते simple सी बाते अगले पेपर व्यू पे मुझे मैच चाहिए let's make a bigger draw you are such a boring challenge let's make it a bigger draw क्यू नहाँ सब कुछ लगाय जाए भाई what about the next pay-per-view I'm not trying to step on any toes here I definitely don't want to upset Mr. Champion here but it feels like it will be a bigger draw we'll both get more money it's fistily more wise choice man wise choice no amount of insult or smack talk is going to help you not that I don't appreciate the conversation you are just in long line of people who tried and failed I won't fail we'll take you from the championship you didn't win a match title match hope you took the pictures with your title because now it's going to change if someone else will have you you won't get the chance with that I'll break your streak I pride myself on being the champion I will never ever lose the title to you I pride myself on being the champion I am the champion for the people of the people in the people say it's like yes promo we won and Cesaro the US champion ring as well the US champion comes in the time has the challenge and rivalry has the start with our rivalry since Cesaro he is celebrating here he is going to be our match but we are going to run in the first time to attack he is going to run into the ring and come and he is coming आफटाफट भागते वे आया है भाग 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 सेजारा तोप उतार दी इसमें पंचेस मार रहा है यह ले फिर उठा लिया हमने एंड सूपलेक्स पढ़िया सूपलेक्स यहां पर बेल्ट उठा लिया हमने युएस चैंपिन्शिप और पूम क्लोज लाइन के साथ नीच गंटा बज गया गया गंटा तो नहीं बजा यह फिंक मेरे ख्याल से अभी तक मेरे हाथ से बेल्ट उड़ा दी इसने मेरे हाथ से पेल्ट उड़ा दी इसने कोण हूँ वे फेक है हमने चल सिजारो लटका देश को यही पे लटका दे एंड बिग बूट सीधा मुझ पे यह मैप स्टार्ट नहीं होने वाला अब यूएस चैंपिन्शिप यूएस चैंपिन्शिप से सर फोड़ा इसका इसी का चैंपिन्शिप इसी के सर पे यह लेक और शॉट चल चल मुझे मारने आया था मुझे सबक सिखाएगा और रेफरी ने बिल्कुल रोग दिया यहाँ पर दोनों कैसे देख रहें दूसरे को तो यह राइवल्री हीट अप होते ही जा रही है अब हम जा रहें मेन इवेंट के तरफ फेटल फोवे मैच बैटल रोयल रखवाया गया है इसमें सिखारो और में दोनों राइवल्स एक साथ प्लस फिन बैलर मेखल से नंबर टू रैंक पे एंड रैंडी ओटन भी क्या फरक पड़ता है यहाँ पे रैंडी ओटन ने सबसे पहले मुझे मारना स्टार्ट कर दिया ओहो सूफलेक्स के लिए जा रहा है वो टू लेट एंड सूफलेक्स पढ़ गया हमारे उपर विन बैलरान सिखारों वहाँ पे फाइट करने लगे रिवरसल आया जिंदर महर की तरफ से पकड़ लिया हमने रैंडी को बैटल रोयल मैच है जिसने ओवर दे टॉप एलिमिनेशन जे बाहर पेखना है इस दूसरे को तो जो सबसे लास में बचेगा वो उस मैच को जीतेगा एक और मौका है हमारे पास लिजार को सबग सिखाने का हमारे अगेंड है मैचेज में लेकिन मारने का मौका मिलेगा या नहीं ख़तरनाक ग्लेर है वाई पर कभी भी स्ट्राइक कर सकता है कही से भी आचानक से इस ले बहुत ज़ाद़ ख़तरनाक है हमने रैंडी आउट्ण को उठा लिया यहाँ पे सूपलिक्स ले जा रहें बहुत ही सई सूपलिक्स बहुत ही क्लीमि मैंने इतना उमारा रैंडी को इसके बाद फिन बैलन ने मुझे पकड़ लिया इसको मैं डामेज कर रहा हूं ओ भाई साथ एल्बो ड्रॉप जिंदर में हेल इंट्राबल फिन बैलन हमें पीटे जा रहा है फटाफट जोड रिवर्सल आया रिवर्सल आया येस बूम एल्ब अबे यार ये करी नी रहा कैसा बेवकूफ है खुद बाहर हो गया जा आप बाहर हो जा देवकूफ कहीं का हो नहीं था बाहर उसकी मदद कर ली रहा बूम फिन बैलन के पेट में मारा हमने बजगे भाई ऐलिमिनेशन से बजगे हम लोग वापस रिंग के अंदर सब के पा पूने में डबल नी धमाका एंड फिन बैलर की वाट लगा दी हमने यहां पे डबल नी धमाका के साथ उधर अपरकट पड़ गया है सिजारों ने वहां बड़ा सा अपरकट मारा अब यह कहां नीचे लटक गया फिन बैलर फिन बैलर को अलिमिनेट करने की कोशिश रेड बार में रोकना है बहुत टफ दूसरी बार दोनों तरफ यही चल रहा है और रहे है कम ओन एलिमिनेट नहीं हो पाया रैंडी ओटन इन फिन बैलर इन और बूम फिन बैलर ने रिवरसल किया गुमा के एलबोदी है मूपे कम ओन फिनिशिंग मूव को ओहो कोड ब्रेकर जि जिंदर महल की वाट लगाए जा रही है यह पड़ा मूपे है कितने रिवरसल है फिन के पास करे जा रहे है करे जा रहे है फिर अब जाके फिन बैलर हमारे हाथ को लगा है कोन वे फेक है उसको ओ भाई सब सेजारों ने सीधा ही अलिमिनेट कर दिया वहां से क्या पावर द जो इसको पता नहीं अब चाके हाथ चला रहा है फिन बैलर को पकड़ा हमने ऐरिश विप अभे सही से करते है आरिश विप मैं चला भाई सेजारों तू मार ले यह मुझे ऐलिमिनेट कर देंगे दोनों मिलके मुझे लग रहे है फिन बैलर को यहां पे लात मारी जा रही ह किया कर रहा है Cezaro मसाज कर रहे है उसका फिनिशिंग मूभ फिन बैलर के पास भी है वो एक बार में हमें ईलिमिनेट कर सकता है तो तो उसको फेक ना बहुत जरूरी है वैसे चल भई तुझसे तो हो नि रहा पूंज इकर देता हूं उसको उसको निमिनेट चल भई तो तो हो दशेर, जिंदर महल, अभे तुझे एलिमिनेट करना बढ़ेगा क्या भाई, लै फिर, सिजारो को एक कोने में फेका है, फिन बैलर को हमने पकड़ा, यहां से लटकाया नीचे, एंड फिनिशिंग मूव, फिनिशिंग मूव, बूम, इलिमिनेटेड, अब भाई, दो उसकी तरफ से, पैंग, अपरकट मारा है इसने, इसके अपरकट भी बहुत खतरना के, छोटे छोटे अपरकट मारते रहता है, क्या पावर बॉम के लिए जा रहा है, टू लेट, बूम, पढ़ गया भाई, जिंदर की हालत लाल कर दिये, इसने मार मार के, ओ ओप्स, चार लोग उसे स्टार्ट हुआ था, हम दो बचे वें, एंड क्या सही, दो राइवल्स बचे वें, बॉम, पढ़े स्लो खेल रहा है जिंदराज, एंड ये बढ़ा स्नाप सूपलेक, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा मूव, फिर रिवर्सल, दुकान खोल लिए, अबे कर, बटनी गलत अपरे सब के सब, सिजारों ने हमें एलिमिनेट करने की ठान ली है मतलब, बहर नहीं जाएगा मतलब तू, लग गया, सिगनेचर मूव आ चुका है हमारे पास, रिवर्सल हो गया मेरा सिगनेचर मूव तो गया में काम से, तो मैं काम से जाम गया, घं सिजारों कमबैक मार सकता है, उससे पहले वो मारे, हम इसको बाहर ले जाएंगे फटाफट, अरे यार, रिवर्सल कर दिया, रिवर्सल कर दिया, ये ले फिर, मेरा रिवर्सल, अब आ मेरे हाथ में, अभे, फिर रिवर्सल, और शिप्ट, ये ले फिर रिवर्सल, ये फिनिशिंग मूव उठा लिया अटिट्यूट अजस्मेंट एंड ये बाहर ये वाट आव वें भाई वाट आव वें क्या सही खुंदस निका लिए यहां पर लास्ट में रैवल को रखा उसको बाहर फेका सिजारो मैं आ रहा हूं मैं आ रहा हूं एक टे ए करके टे टे ओहो सिजारो भाई अपना प्रोमो फार ने आया यहां पर कॉल आउट करने जा रहा है हमको जिंदर महर को कॉल आट करेगा आजा फिर देख दे तेरी स्पीच here we are again another arena another town another show what do you guys think huh what do you guys think I am a champion United States champion have you guys seen a certain superstar you know the one I am thinking about ho ho he is the guy who could lose 10 pounds of fat just by cutting off his head भाई सब इंसल्ट इंसल्ट कर रहा है जिंदर महर की we were once friends I liked you I respected you फिर क्या हुआ फिर क्या हुआ भाई so I can give you your chance to apologize मुझसे माफी मंगवाना चाता है सबके सामने मुझे बुलाना चाता है तो आजा भाई जिंदर महर किसी से डवाश तक यह सूपर स्टार यह कलाकार सबकी लेके रहेगा जिंदर महर कुसे में बहार आया है you know you were hoping I wouldn't show yes तू यही सोच रहा था कि मैं बहार नहीं आऊंगा हा तेरी यह सड़ीली बात सुनके तुझे मूँ पे करारा जबाब मिलेगा you and me we've got some business बहुत बड़ा business पेपर वीव बहुत जलदाने वाला है एंड उधर में टाइटल चीनने वाला तुछ से congratulations you now have my full attention attention तो हर समय से तेरो पर ही रही है भाई एक ही target रखता हूँ सही से the wwe oh no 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 you are listening to me meri baat son it's my time to rule wwe are bhai हमारा performance इतना कम जा रहे I refuse to lower myself to your level and continue to proceed in this immature argument ज्यादा बखबख नहीं करना चाता ही हां give me the title give me the bloody title जिस चीज के लिए मैं आया हूँ मिलना चाहिए भाई give it to me I want it now now means now match चाहिए difference that's the difference between you and me this is why I'll be walking out of the match with the title in my hand गलत पहिमी है इसकी गलत पहिमी है and oh oh what a low blow cesaro बिल कुल डाउन cesaro was not expecting this क्या खतरनाक low blow मारा है भाई साब जिंदर महर गुसे में आया बिलकुल आज नहीं तो कल ये championship हमारे around होगी लेकिन आज ये पूरा बजला निकाला जाएगा rivalry हमें गालिया दे रहा था अब बताता हूं भाई निकालो बेस्बॉल बैट लगाया इसके दो तिंच शकल पर टॉंट मार रहा उपर टॉंट मार रहा है ले फिर दाड बेहोश ये पड़ा एक और ये ले भागेगा भागेगा ओशिट सिजारो ने बैट चीन लिया भाग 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 जिंदर महर फटा फट भागा है वहाँ से ले फिर बैट वापिस दे मैं ले किया अधना मैं ही मारूँगा पड़ी जिंदर के I mean सिजारो के टकले पे डिवर्सल डिवर्सल मार नहीं घूंगा आज में ले विट बैरिकेट क यह कैसे लात माने लग जया सर फोड़ा नहीं रिवर्सल हमने सर फोड़ा एंड बूम इंटू दी अनाउंस टेबल सिजारो की वाट लगा दिये हाँ पे तो हमारी महनत रंग लाई जिस चीज़ का हम वेट कर रहे थे टी एलसी पे WWE United States Championship के लिए मैच वन-on-one टाइटल मैच अगेंस सिजारो तो ऐसा वैसा मैच लिए टी एलसी मैच रखवाए गया जिंदर महल वसिस सिजारो फॉर दी चैंपिंशिप फॉर दी यूएस चैंपिंशिप हमारा पहला सिंगल्स टाइटल हो सकता है वह पहली इस ने टेबल पे हमें फोड दिया जिंदर महल जाके सीधा टेबल पे गिरा टेबल चकना चूर हमें बेल्ट निगाली है रिंग के बीच में से जिसमें पहले वो बेल्ट निगाली वो इस मैच को जीच जाएगा नया चैंपिन बन सकता है आज जिंदर महल बिल्कुल रेडी आया है एंड पूम नी टु दो सिजारो भी भाई गुसे में आया बहुत बार पीटा है हमने उसको बीच में बहुत बार पंगा उठाया इसके साथ भाई करना पड़ता है बेल्ट के लिए सब कुछ करना पड़ता है भाई टडका लगा के मारना पड़ेगा आज इसको और भी जादा लटका दिया इसको बूम बिग बूट आ रहा है धाड कनपटी पर दिया है किसके सिजारो की हालत शुरुआत से हमने बुरी कर रखी है उठालो भाई जितने वेपन मिलते हैं सब यूस हो सकते हैं नो डिस्कॉलिफिकेशन लैडर्स टेबल्स चेर सब पड़ा हुए आसपास पूम पूम पूम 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 signature move and shit signature move reversal कर दिया इस बंदिल मेरा यह क्या यार सब कुछ reversal कर रहा है मैं भी लिमार ने दूँगा तुझे boom into the corner फिर दुबारा आगया signature move हमारे पास कोई ना, सर बड़ा बैरिकेड में extreme, extreme German suplex ring के बाहर stagra damage यहाँ पे सब कुछ उल्टा पड़ रहा है, सब कुछ उल्टा पड़ रहा है भाग ले बेटा भाग जितना दूर भाग सकता है भाग uppercut uppercut इसके बहुत खतरनाक दांत वात न तोड़ दे मेरे अरे भाई उठा लिया इसने उठा लिया इसने suplex के लिए जा रहा है पटक दिया पीछे सिजारो ने थोड़ा सा momentum पकड़ लिया अचानक से और शायद वो ladder के लिए जा रहा है फटा फट ladder पकड़ेगा ladder पकड़ेगा तू तू पकड़ेगा उठ टकलूट टकलूट signature move military press बेटे ऐसे ऐसे फोड़ूँगा तुझे आश तो ऐसी ऐसी जगा पर फोड़ूँगा तुझे ले बेटा bridge लग चुका अब अब बे chair निकाल के लिए आए ये bridge लगाना दा भाई उधर पूम सिजारो को कौने में फिकेंगे चल भाई कोने में रही हो ज़्यादा हिला तो मैं बता दूँगा तुझे सिजारो बिल्कुल डाउन हो जो कहा हिल तक नहीं पा रहा फिर चड़ गया उपपर क्या कर रहा भाई अब लैडर निकाल ले बड़ा वाला अबे यह क्या है मैं कुछ सेट अप करने जाता हूँ यह लोग फादा उठा के मारते रहते हैं मुझे एंड ओन दा बैरिकेड अगें बीच में मता पीच में मता समझा बीच में मता मेरे मार मार के हालत गुरी कर दूँआ तेरी चोटा सा लैडर है बिल्कुल इतना चोटा सा घर ले जा रहा है क्या चोट रिंग के अंबर एक्शन रिंग में तो रहे गाई नहीं जिंदर महल तो अपरन पे चड़ गया चल भई सेजारू को पता है नहीं क्या चल रहा है उसके पीछे और नीचे उतर गया कहां कूदने की सोच रहा था उसके पर नीचे उतर गया रिवर्सल आया सेजारू की तरफ से भाग के मारने की कोशिश अबे यार पंच पढ़ गए पंच पढ़ गए इसको बूम तेरे अपरकट ने खाऊंग आज में कौने में फेक है इसको एंड ओमजी मोमेंट लेविटा एक पहला ओमजी बैरीकेट के थुरू तोर डाला सब सब कुश तूटेगा अज से जारो तूटे जाएगा दूम चैंपियन हम बनेंगे आज के दिस इस आउसम दिस इस आउसम सिगनेचर मूँव हमारे पास फेर दोबारा अब कर ले सेट अप निकाल लैडर वो क्या रहा है अब जाके निकाल लैडर आरवन पहले प्रेस करिए कि वो वैसा ना कर पाए सही का आरवन पहले प्रेस करिए फिर एलवन होल्ड करके बूम लैडर ब्रेज लग चुक है अब किसी की शामत आई है यहाँ पे सिगनेचर मूँव के लिए फिर दोबारा एक्सरसाइज करके आया भाई पांसो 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 पांड के लोग उठाता हूँ मैं समझा ओई मुझे फेक दिया भाई सिगनेचर मूव आ चुक है यह कहीं उल्टा ना फोड दे भाई मेरा काम तमाम हो जाएगा इस लैडर ब्रेज पे पावर ओ भाई बड़ा सूपलेक्स जिंदर महल को पटक पटक के हालत खराब कर दिये अबे अबे नीचे से ही निकल गया नीचे से निकल गया यह आजा आजा तेरह ही वेट है भाई यह गया धाड़ एंड ओ एमजी मोमेंट लैडर ब्रेज पावर बॉम पूम सेजारो गॉन पूम दाड़ा तोड़ दिया भाई तोड़ दिया एक तो स्टील का लैडर उसके उपर दो दुखड़े उसके मैं सोचो कितनी पावल से उसने पावर बॉम दिया होगा एंड अमा के ले रिंग में बहुत ही अच्छा मोका अब ये लोग बहुत जल्दी उठते खड़ा ही नहीं होना इसपर खड़ा ही नहीं होना अब ये मैच उल्टा भी पड़ सकता है सेजारो को बाहर पेका है ओहो वापिस अंदर क्यों खीच रहा है मार बूम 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 ये पड़ा बेटा बैक ब्रेकर वाट लगा दिये सिजारो की हमें उठ कैसे रहे बंदत ने जल्दी हमारी बारी आएगी न एक हाथ तक नहीं हिला पाता हमारा बंदा टो इस था क्या पिंश्ट्र और सब्सक्रा लगा लोगत आप बेटा इस तोक्लोज तोक्लोज रच रफ N s एक लास्ट एक लास्ट हूँ एक लास्ट व्धर्अंपिन जीन्दरॉ है के लॉछट्व-भश्ट इपिक मैच्च वी हाड़ देनू यु विड्वेख चाम्प्यू techno दी ट्राइगर जेन्दर attempts first time first time singles champion हम बने किसी चीज़ के तो thank you so much दोस्तों ये था आज की एपिसोड आई होप आप लोगों को बजाया प्लीज फटाफट बहुत सारे लाइक्स और मुझे कॉमेंट्स में बताईए कि अगला टाइटल कौन सा होना चाहिए इंटर कॉंटिनेंटल या फिर एनेक्सटी चैंपिंशिप क्यूंकि वैसे भी पॉल हेमन के चैलेंज के लिए हमें सारे चैंपिंशिप्स चाहिए तो मैं जानना चाहूंगा प्लीज मुझे बताना शेर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें इस चैनल को और मैं बहुत ही जल्द लौटूंगा और तब तक के लिए मेरी क्रिस्मस सब को बाई